दोस्तो आज हम आपको ले के आए बर्गर खिलाने और ऐसा ऐसा बर्गर भी नहीं माज़र 30 रुपए का जो है जम्बो बर्गर तो उसके लिए चप से पहले चलता है और भाईया से बात करते हैं मुश्कार भी है क्या आम है अपका लिख्रम शिंदुफवर कप से लगा रहे थेला यहां पांच से महीना हो गया क्या क्या सेल करते हो आप अपने करते हैं चानिज आइटम नोडल्स बर्गर और आप जेख सकते काली जब मोमोज भी भाईया बहुत अच्छा सेल करते हैं तो वह आखा लिए अम्हारा पाव गरम हो रहा है इसको हम दना तरप पे गरम करेंगे लेक्तना ताइट हो गया है यह चाप झिखता है उसे भे निकत रहा है है अब इसके हम करेंगे मैनी जी रुष ऑप योनी जी हारी चटनी सोया सोस है ना है तो ने ने हरी चटनी है यह हरी चटनी है जिससे कि हमारा बर्गर चट पटा होता है अब हम करेंगे थोड़ा ग्रेन चिली यूज इसके बाद हम इसे कि पैस्ट डालते हैं थोड़ा सॉस यह बर्गर कीढमारी चटनी हुएन और हमसमप sals Tennat सबसे पहले हम दालेंगे तमाटर के बाद हम इसमें डालेंगे प्याज विजह की जो सलाद बारी कपन ने काटे हुँई है इसको अच्छ से जरेक लेते हैं इसको ताजा काटते बाट den नहीं पूर पड़ा हुए तामाटर का इसको भी डाल दिया अपने आप जालते हैं कखडी की सलाथ है यह हमारा सलाथ का स्ट्रत आइए यह इंपर खता मुटा है अब हम इसमें डारेंगे ठीका बाला सेव भी डलता है इसमें किमत किती है इसकी बर्गर की 30 रुपर मातर 30 दोस्तो आप देख सकते हैं पूरा लोडेट दिगरा हमारा बर्गर अब इसके अंदर का जो डेकोरेट के लिए हम इसमें महिनुच फिर से दुबारा दालेंगे मियोलिस अब इसको हम बंद कर देंगे मैं अब इसका यह उपर का जो डेकोरेशन होता है इसका बर्गर का इस तरीके से हमारा बर्गर फूर तरह से कंप्लेट वो चुटा है अब अपने पेस्टो को दो किया बात है वह यह हमारा वारा तीस रुपए गा बर्गर आप देख सकते हैं पूरा लोड़ेड है यह हमारा बर्गर भाई पूरा लोड़ेड मात 30 रुपे में पुल्ली लोड़ेड है जो भाईया ने अंदर आलू एड किया था आलू की टिक्पी थी पूरी तरीके था फ्राइड थी और यो करारा करारा टेस्ट या रहा है और बाती मियानी जा कट्रा मेटा टेस्ट है अमचुर का जो श्टार्टिंग मसारा डाला उसका बहुत अच्छी तरीके सा टेस्ट आ रहा है पुल मिलाके बहुत अच्छा टेस्ट है थार्टी रुपीज के साफ से मयकोरी लगता इससे अच्छा बर्गर आपको भी लेगा तो आप एक बार लोकीशन देख सकते हैं पूरी की पूरी स्ट्रीट पूड पूरा प्रोपर स्ट्रीट पूड का टेस्ट आने माला है यहा हृआ हृआ